हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज आपको अपनी विंटर गार्डन की तैयारी का वीडियो दिखाऊंगी। बहुत सारे व्यूअर्स हैं, उन्होंने कहा आप विंटर गार्डन की तैयारी कब करोगे, कब करोगे। तो अब मैंने विंटर गार्डन की तैयारी करनी शुरू कर दी है, तो उसका वीडियो मैंने सोचा आपको दिखाएं कि किस तरह से मैंने विंटर गार्डन की तैयारी शुरू की है। तो इस बार मैंने विंटर गार्डन में जो मेरे गमले थे नौ इंची वाले, उन सब में ऑलरेडी मिट्टी थी। पुराने पिछले साल आपको पता होगा मैंने छोटी छोटी पौध से, मैं पौध से आजकल लगाने लगी हूँ, सीजनल फ्लावर्स लगाए थे सर्दी वाले। तो जब उनको मैंने उखाड़ा तो उनका रूट बॉल साथ में निकला, तो मिट्टी थोड़ी थोड़ी ऑलरेडी इनमें नीची हो गई है। तो उसके बाद जिनमें थोड़ी ज़्यादा थी उनकी मिट्टी हमने निकाल दी, और फिर उसमें मैंने जैसे ही थोड़ी मिट्टी नीचे हो गई है तो उसमें मैंने पहले तो बकरी की मींगनियों की खाद डाली है। देखिए हर गमले में मेरे ख्याल दो मुट्ठी के करीब मैंने मींगनियों की खाद डाली है, और उसके बाद वर्मी कंपोस्ट डाल दी। ये देखिए सब में मैंने मींगनियों की खाद डाल दी है, आ, मतलब दो मुट्ठी के करीब, जैसे अपन दोनों हाथों को यूँ उठा के जितनी लेते हैं उतनी के करीब। ये देखिए ऐसे दो दो मुट्ठी, ढाई ढाई मुट्ठी के करीब सब में मैंने डाल दिया ये। अब इसके ऊपर फिर वर्मी कंपोस्ट डाल दी, एक बड़ा कटोरा भर के उतने हिसाब से। देखिए ऐसे मैंने सारी पहले मिट्टी को ऐसे करके, इसमें जैसे मिट्टी ज़्यादा थी तो इसकी मिट्टी ऐसे निकाल दी। कुछ जो गमले जिनमें ज़्यादा मिट्टी थी उनकी भी मैंने ऐसे मिट्टी ऊपर से निकाल दी। फिर उसमें मैंने जैसे कहा मींगनियों की खाद डाल दी और वर्मी कंपोस्ट डाल दी अच्छी क्वांटिटी में। जैसे मींगनी मैंने डाली है दो मुट्ठी, तो वर्मी कंपोस्ट अच्छी क्वांटिटी में डाली है, मतलब तीन तीन मुट्ठी आप समझ लो, चार चार मुट्ठी ऐसी वर्मी कंपोस्ट उनमें डाल दी है। सब में मैंने एक रो से ये काम करना शुरू कर दिया। पहले सब में मींगनियाँ डाली, फिर इन सब में वर्मी कंपोस्ट डाल दी ऊपर से। देखिए सब में डालती जा रही हूँ मैं, वर्मी कंपोस्ट सब में डाल दी। अब फिर इनको ऐसे करके, ये लंबी वाली मेरे पास ऐसी खुरपी है, इसे डीप नीचे तक ऐसे करके और अच्छी तरह से इस सारों को मैंने मिक्स कर दिया सब गमलों में। मतलब एक लाइन से किया मैंने काम। जैसे पहले सब में मींगनियाँ डाल दी, सबकी पहले लेवल देख लिया, जिसमें मिट्टी ज़्यादा थी नीचे करती चली गई, सबको मैंने ऊपर से वन फोर्थ वन फोर्थ गमलों को खाली कर दिया। फिर उसमें मींगनियाँ मींगनी की खाद डाली, फिर वर्मी कंपोस्ट डाल दी, फिर अब उसको ऐसे करके मैंने मिक्स कर दिया। जैसे हम सब्जी में मसाले डाल के उसको मिक्स करते हैं ना कच्ची से, सारे गमलों में फिर एक साथ मिक्स कर दिया। अब मेरे ये गमले तैयार हो गए। देखिए ऐसे इनको मैंने सबको मिक्स करती चली गई मैं ऐसे।
और ये जो ऊँची आपको बिल्कुल मुँह मुँह भरे हुए गमले दिख रहे हैं तो देखिए वर्मी कंपोस्ट जो होती है ना, वो थोड़ी फूली हुई होती है खाद, एरिएटेड होती है वो खाद जो होती है। आप कभी देखना वो बड़ी हल्की होती है वेट में, एयर होती है उसके अंदर, तो वो फूली हुई होती है ना। तो वो फूली हुई पे जब पानी गिरेगा या जब मैं उसको प्रेस करूँगी लगा के पौधा तो और पानी दूँगी तो वो अपने आप आ, एक एक पौना पौना इंच जो है वो नीचे हो जाएगी मिट्टी अपने आप। पहली बार पानी दूँगी, दूसरी बार जब मैं आपको दोबारा अपने पौधे दिखाऊँगी लगे हुए तो आपको पता चल जाएगा कि वो, तो इसलिए इसको मैं अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा मुँह मुँह भरे हुए गमले हैं, तो ये मुँह मुँह भरे हुए नहीं है। खाद जैसे मेंगनी की खाद भी इसमें भी बीच में एयर बड़े बड़े मेंगनियाँ सी हैं ना, तो जब ये पानी से बैठेगी नीचे मिट्टी, और और आपको देखा ये जो मैंने इसमें जो मैंने खुरपी यूज़ की है ना, वो पूरी अच्छी लंबी खुरपी है ये, जो पूरा नीचे गमले के बॉटम तक जाती है। जब मैं उसको नीचे ऐसे करके मिक्स करती हूँ तो पूरा अच्छा बॉटम तक नीचे मैं अच्छी तरह उसको मिक्स कर रही हूँ। और सारे गमलों को इस तरह से मैं प्रिपेयर कर लूँगी। देखिए ऐसे ऐसे मतलब अच्छी अच्छी खूब सारी खाद डाल के। अच्छा, इसमें क्या है कि मैं अभी जो है आ, कोई भी फंजीसाइड या कुछ नहीं डाल रही हूँ, ये आपने देखा होगा, सिर्फ मैंने मेंगनियाँ डाली हैं और इसमें खाद डाली है, है ना। अभी इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है, क्योंकि मैं जब इसमें पानी दूंगी ना, पहला पानी दूंगी पौधे लगाने के बाद, तो उस पानी के अंदर मैंने आजकल लिक्विड ट्राइकोडर्मा मंगाया हुआ है। ट्राइकोडर्मा एंटी फंजीसाइड होता है, तो एंटी फंगल होता है, फंजीसाइड होता है, एंटी फंगल कह दें, तो वो जो है वो डालूँगी पानी में, एक लीटर में एक चम्मच के हिसाब से डाल दूँगी उसको मैं, या आधा चम्मच के हिसाब से अंदाज़न डाल दूँगी वो मैं। और फिर उसमें मैं बोवेरिया बासियाना डालूँगी, जैसे एक बाल्टी में दो तीन ढक्कन, वो बड़ी आती है बो, बोतल, उसका दो तीन ढक्कन डाल देती हूँ मैं, अंदाज़न डालती हूँ मतलब। और जो मेरे पास अब मैंने मंगा के रखा हुआ है माइकोराइज़ा भी मैंने आजकल लिक्विड मंगा लिया है, वो मिला दूँगी पानी में। और पहला पानी मैं वो वाला दूँगी अपने पौधों को लगाने के बाद, पहला या दूसरा, पहला तो नॉर्मल दे दूँगी, दूसरा पानी उससे दूँगी, ताकि वो बोवेरिया बासियाना से कोई इंसेक्ट नहीं लगेगा, ट्राइकोडर्मा से इसमें कोई भी फंगस नहीं लगेगी, और माइकोराइज़ा जो है वो इनकी जड़ों पे तक ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन मिट्टी में से खींच के लाएगा, मतलब खाद का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पौधे को मिले ये इंश्योर करेगा, तो पौधा हमारा अच्छी ग्रोथ लेगा। अब जब ये पौधा थोड़ा सा सेट हो जाएगा, फिर उसके बाद मैं एक दिन उसको ना थोड़ी सी वो दूँगी, एक एक मुट्ठी जो है हर गमले में बोन मिल डाल दूँगी रिम के साइड से, रिम के सहारे सहारे पौधे से दूर। अब देखिए ये लगाने के बाद मैं पौध लगा दी मैंने इतनी सारी, फिर मुझे दिया ने वीडियो ही नहीं बनाया लगाते हुए का, उसे बुलाया ही नहीं मैंने कि बना दे। तो अब देखिए ये कुछ पौधों में मैंने लगा दिया। अभी ये खाली वाली जो है इनमें भी ऐसे एक गमले में से मिट्टी निकली, दूसरे में ऐसे मैं डाल के कर लेती हूँ। जब मिट्टी अच्छी होती है तो मैं मिक्सचर को जैसे एक किसी गमले में कोई टूट गया तो उसकी मिट्टी रख लेती हूँ, वो डाल लेती हूँ। ये देखिए ये मैं इनमें जो है इनकी मिट्टी दोबारा से मींगनियाँ और वो डाल के रिवाइव कर ली है इनकी। अब ये देखिए ऐसे पौध छोटी छोटी ये ये गेंदे की पौध लगा रही हूँ मैं। बस इसमें ये आजकल वो जो आता है ट्रे में लगे हुए आती है ना पौध, वो वाली है, इसके रूट बॉल इसके साथ ही होता है। तो इसको बिना डिस्टर्ब किए देखिए एज सच, क्योंकि मिट्टी बहुत सॉफ्ट है इस टाइम, हाथ से हल्का सा होल करके लगा रही हूँ, एक ही हाथ से लगाती जा रही हूँ। मिट्टी सॉफ्ट है, आपने देखा अभी मैंने खुरपी से सारी मिट्टी पूरे गमले की नीचे से ऊपर तक अप एंड डाउन कर दिया, अच्छी तरह से मिक्स कर दिया इसको। तो अब मैं देखिए आराम से इसमें लगाती जा रही हूँ, एक एक गमले में दो दो पौध लगा रही हूँ इसकी, ताकि अच्छी तरह से ग्रो करे। और वही जैसे मैं कह रही हूँ, इसके बाद में मैं इसमें जो पानी में ट्राइकोडर्मा, बोवेरिया बासियाना और माइकोराइजा मिला के लगाऊंगी। और उसमें जो है हफ्ते बाद या चार पाँच दिन बाद जब पौधा थोड़ा सा ग्रोथ पकड़ लेगा तो फिर उसमें मैं थोड़ी सी बोन मिल डाल दूँगी। बोन मिल से क्या होता है, थोड़ा रूट सिस्टम अच्छा डेवलप होता है। और अगर आप बोन मिल नहीं डालना चाहें ना तो इसमें मैं भी डालती हूँ बहुत बार, बोन मिल हो तो ठीक है, नहीं तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा जो है आप आधा आधा चम्मच जो है इसमें डीएपी डाल दें। डीएपी में फास्फोरस होता है, बोन मिल में भी फास्फोरस होता है, कैल्शियम भी होता है बोन मिल में। तो कैल्शियम जो है ना वो प्लांट को थोड़ा स्टर्डी बनाने में अच्छी जान आती है पौधे में, अच्छा रहता है। तो आप डीएपी भी डाल सकते हैं आधा आधा चम्मच रिम के साथ साथ पौधे से दूर। अब देखिए काम करते करते मैं पाँच बजे काम करने लगी थी और देखिए रात हो गई है, मुझे लाइट जलानी पड़ रही है। अभी भी देखिए मैं ये निकाल निकाल के पौधे लगाए जा रही हूँ, छोटी छोटी पौध। ये देखिए ये मैं डायंथस की पौध लगा रही हूँ, देखिए सारी पौध काफ़ी लगा दी मैंने आज। रात को मैंने नौ बजे तक काम किया, लेकिन फिर भी कंप्लीट नहीं हुआ मेरा काम। अब देखिए जितने पौधे लग गए हैं उनको मैं पानी दे रही हूँ। और पानी भी आप देखिए कितना कम मैंने चलाया हुआ है पानी। और ये पानी भी मैं जो गमला है ना उसकी रिम के साथ साथ पहले देती हूँ। ये देखिए फिर थोड़ा थोड़ा क्योंकि बहुत धीरे है, पानी तेज़ दूँगी तो ये सारी खाद बाहर निकलेगी, पौधे की जड़ एक्सपोज हो जाएगी, पौधा हिल जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, है ना। इसलिए देखिए थोड़ा थोड़ा पानी कितना कम खोला हुआ है मैंने, और रिम के साथ साथ उसको दे रही हूँ ताकि मिट्टी में आ, होल नहीं हो, गड्ढा नहीं हो मिट्टी में, है ना। तो गड्ढा होगा तो पौधा हिल जाएगा। तो इस तरह से मैं थोड़ा थोड़ा पानी इसमें दे रही हूँ, बाकी थोड़ा थोड़ा इसमें अर्ली मॉर्निंग और एक बार दे दूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं दूँगी ताकि जो खाद है ना, अब मुझे ये नौ इंच के गमले हैं, इनमें थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि इनमें पानी इतना ही दूँगी कि बॉटम से ज़्यादा नहीं निकले, क्योंकि बॉटम से पानी निकलेगा तो उसके साथ वो खाद को भी, खाद के न्यूट्रिएंट भी वो खाद में घुला हुआ पानी निकलेगा। ये देखिए सब में अब मैं दे रही हूँ और करीब साढ़े आठ के करीब बज गए हैं। अब मैं पानी दे के और फिनिश करूँगी काम को, और बस मेरे विंटर गार्डन की शुरुआत हो गई है जो मैंने आपसे शेयर कर दी है। तो आपने भी अगर नहीं किया है तो अपने विंटर गार्डन की शुरुआत कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.